Hello friends, in this video we are going to learn about the director's identification number. So friends, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जो हमारी कंपनी में डायरेक्टर अपॉइंट हुआ है वो डायरेक्टर किसी और कंपनी का भी डायरेक्टर बन सकता है। सो, ऐसे जितने भी डायरेक्टर्स किसी भी कंपनी में होंगे वो सारे के सारे डायरेक्टर्स को एक नंबर दिया जाता है जिसको हम डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर के नाम से जानते हैं। सो, जितने भी डायरेक्टर्स होंगे वो सारे के सारे डायरेक्टर्स के पास एक नंबर है जिसे हम डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन के नाम पर जानते हैं। तो ये डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर एक यूनिक नंबर है जो सारे डायरेक्टर्स को हर कंपनी के दिया जाता है। सो, आज हम अपने वीडियो में बात करेंगे डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर जिसको हम DIN के नाम से जानते हैं। सो स्टार्ट करेंगे अपना टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे व्हाट इज DIN, यानी DIN क्या होता है। सो फर्स्ट पॉइंट में अगर हम बात करें कि DIN is a unique identification number. तो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर मतलब कि हमारी कंपनी में जो डायरेक्टर है उसको एक नंबर दिया जाएगा जिससे उसे आइडेंटिफाई किया जाएगा, यानी उसका पता लगाया, लगाया जाएगा कि ये नंबर इस डायरेक्टर का है और ये जो नंबर है ये यूनिक होगा, यानी जो एक डायरेक्टर्स को नंबर दिया है वो नंबर दूसरे डायरेक्टर्स को नहीं दिया जाएगा, एक सिंगल नंबर जो है उस डायरेक्टर को दिया जाएगा। तो जितने भी एग्जिस्टिंग डायरेक्टर्स होते हैं किसी कंपनी में उन सारे डायरेक्टर्स को ये यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर दिया जाता है जिसको हम कहते हैं DIN, यानी डायरेक्टर्स आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये नंबर यूनिक होगा, किसी दूसरे डायरेक्टर से नंबर इसका मैच नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट है कंपलसरी टू एक्वायर। क्या ये जितने भी डायरेक्टर्स हैं सारे डायरेक्टर्स को एक्वायर करना ज़रूरी है, नंबर लेना ज़रूरी है? हाँ, किसी भी कंपनी में जो भी डायरेक्टर्स होंगे वो सारे के सारे डायरेक्टर्स को इसको एक्वायर करना यानी DIN नंबर लेना कंपलसरी है। बिना DIN नंबर के कोई भी डायरेक्टर नहीं बन सकता किसी कंपनी में। सो बेसिकली यहाँ पर एक रूल्स है, वो रूल्स के हिसाब से अगर देखें कि आप अगर किसी कंपनी में डायरेक्टर अपॉइंट होना चाहते हैं तो डायरेक्टर अपॉइंट होने के लिए आपके पास जो है वो DIN नंबर होना चाहिए, या कंपनी का डायरेक्टर बनकर अगर आप कंपनी को मैनेज करना चाहते हो तो मैनेज करने के लिए आपके पास DIN नंबर होना चाहिए। Only single DIN is needed. तो सिंगल DIN इज नीडेड का मतलब बेसिकली है कि जो डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर है वो आपको एक सिंगल लगेगा। बेसिकली हमने इससे पहले काफ़ी डिस्कस किया इसके बारे में कि अगर कोई पर्सन है तो वो एक पर्सन यानी एक डायरेक्टर जो है एक से ज़्यादा कंपनी में क्या बन सकता है, डायरेक्टर बन सकता है। तो मैक्सिमम की एक लिमिट हमने देखी थी कि एक डायरेक्टर ट्वेंटी कंपनीज में क्या बन सकता है, डायरेक्टर बन सकता है। तो अगर एक डायरेक्टर ट्वेंटी कंपनीज का डायरेक्टर बने तो क्या वो ट्वेंटी की ट्वेंटी कंपनीज में अलग अलग डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर लेगा? नहीं, यहाँ पर एक डायरेक्टर एक ही आइडेंटिफिकेशन नंबर लेगा और वो सारे के सारी कंपनीज में सेम आइडेंटिफिकेशन नंबर को क्या किया जाएगा, यूज किया जाएगा। सो बेसिकली डायरेक्टर जो आइडेंटिफिकेशन नंबर है यानी DIN नंबर है वो DIN एक ही बार होगा या एक ही बार लेंगे और वही सेम DIN जो है हम सारी की सारी कंपनी में यूज करेंगे।
On resignation DIN should be cancelled. तो अगर रिजिग्नेशन देखा जाए तो बेसिकली अगर कोई रिजाइन करता है डायरेक्टर अपनी कंपनी में, तो हो सकता है बहुत सारे केसेस में कि डायरेक्टर्स कंपनी पे रिजाइन कर देते हैं किसी वजह से, या तो कंपनी में प्रेशर ज़्यादा है, या कंपनी का वर्कलोड उससे बैलेंस नहीं हो रहा, या कोई डिफॉल्ट उससे हो रहा है, या फिर वो कंपनी को मैनेज प्रॉपरली नहीं कर पा रहा, तो इनकैपेबिलिटी या किसी डिस्क्वालिफिकेशन वगैरह या किसी भी रीज़न से अगर डायरेक्टर्स जो है वो कंपनी से रिजाइन करता है तो रिजाइन करने के केस में उसका जो DIN नंबर है वो DIN जो है कैंसिल हो जाएगा, उसको सस्पेंड कर दिया जाएगा। सो बेसिकली अगर डायरेक्टर रिजाइन कर रहा है तो DIN नंबर को कैंसिल कर दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है obtain through online process of filing an application. तो बेसिकली बात करें कि DIN नंबर मिलेगा कैसे। अगर मैं किसी कंपनी का डायरेक्टर बनूं या आप किसी कंपनी का डायरेक्टर बनना चाहते हो तो अगर आपको DIN नंबर का रिक्वायरमेंट है तो DIN नंबर मिलेगा कैसे। सो बेसिकली DIN नंबर के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको ऑनलाइन एक एप्लीकेशन है, ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको फिल करना पड़ेगा और वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने के बाद जो प्रोसेसिंग है वो प्रोसेसिंग होने के बाद आपको आपका DIN नंबर मिल जाएगा। सो बेसिकली यहाँ पर आपको ऑनलाइन प्रोसेस में आपको एप्लीकेशन फाइल करना पड़ेगा और एप्लीकेशन फाइल करने के बाद आपका DIN नंबर आपको मिल जाएगा। अब इसके यूज़ क्या है, तो बेसिकली नेक्स्ट पॉइंट में लिखता है e filing of companies document. तो बेसिकली इस DIN नंबर का यूज़ क्या है, तो DIN नंबर का यूज़ ये है कि जब भी कोई डॉक्यूमेंट फाइलिंग होगा, यानी कि उसको फाइल किया जाएगा गवर्नमेंट के पास, आरओसी के पास, तो उस टाइम पर इस DIN नंबर को हम क्या करेंगे, यूज़ करेंगे। तो ई फाइलिंग के टाइम पर हम लोग क्या करते हैं, DIN नंबर को यूज़ करते हैं। तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स जाते हैं उन सारे के सारे डॉक्यूमेंट पे DIN नंबर लिखा हुआ होता है, डायरेक्टर का आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है और ई फाइलिंग के टाइम पे वो डिजिटल सिग्नेचर के तौर पे जो है काम आता है। Every document authorized by director deed should mention in DIN. So directors जो भी डीड वगैरह बनाएगा, कोई एग्रीमेंट, कोई कॉन्ट्रैक्ट या जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करेगा, उन सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स पे या उन सारी की सारी डीड्स पे जो DIN नंबर है वो लिखा हुआ होगा और उसी की बेसिस पे जो है डायरेक्टर्स क्या करेगा, प्रॉपरली वर्क करेगा। सो बेसिकली हम बात करें कि जितने भी डायरेक्टर्स ने डॉक्यूमेंट को अथॉराइज किया है, यानी कि उस पर अपनी सिग्नेचर की है, उन सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स पे उस डायरेक्टर जिसने उसे अथॉराइज किया है उसका DIN नंबर दिया होगा। Thank you friends.